Guru के प्रति त्याग का महत्व। किसी विषय वस्तु का त्याग करने से व्यक्ति की उसके प्रति आसक्ति घट जाती है। तन के त्याग से देहभान भी क्षीण होता है। वह देह ईश्वरीय चैतन्य ग्रहण कर पाता है। मन के त्याग से मनोलय होता है। वह विश्व मन से एकरूपता साध्य होती है। बुद्धि के त्याग से व्यक्ति की बुद्धि विश्व बुद्धि से एकरूप होती है और वह ईश्वरीय विचार ग्रहण कर पाता है। त्याग के माध्यम से गुरु व्यक्ति के लेन देन को घटाते हैं। तन, मन व बुद्धि की तुलना में धन का त्याग करना साधक व शिष्य के लिए सहज सुलभ होता है। त्याग के संबंध में कहा जाए तो गुरु को कितना धन अर्पण किया है, इसके अपेक्षा अपने पास कितना धन शेष रखा है, यही महत्वपूर्ण होता है। जैसे कोई व्यक्ति एक लाख रुपयों में से दस सहस्र रुपये अर्पण करें व दूसरा व्यक्ति पचास रुपयों में से सारे पचास रुपये गुरु को अर्पण करे तो इसमें पूरे पचास रुपये अर्पण करने का महत्व अधिक है। अंत में गुरु के चरणों में शिष्य को अपना सर्वस्व अर्पण करना होता है। ऐसा करने की तैयारी होनी चाहिए। सत्सेवा करने से तन का त्याग होता है। नामजप करने से मन का त्याग होता है। तथा बुद्धि का उपयोग कर गुरु कार्य भावपूर्ण व परिपूर्ण करने से बुद्धि का त्याग होता है। आप भी किसी संत, गुरु या आध्यात्मिक संस्था द्वारा आयोजित गुरु पूर्णिमा महोत्सव में सहभागी होकर तन, मन, बुद्धि व धन का यथासंभव त्याग कीजिए व गुरु तत्व का पूरा लाभ उठाइए।